Hello everyone, welcome back to the homework corner. I hope you all will be fit and fine. So आज हम करेंगे time and calendar class fourth की worksheet. So let's start the video. सबसे पहले हमने क्वेश्चन लिया है two hour before 11:15 AM. 11:15 AM होने से पह, दो घंटे पहले का टाइम क्या होगा? तो आप यहाँ से दो घंटे हम रिड्यूस कर लेंगे तो हमारा जो टाइम है वो आ जाएगा 9:15 AM. ठीक है, 9:15 AM. One hour after 1:20 PM, एक बजकर बीस मिनट बाद जो है उसके एक घंटे बाद का टाइम क्या होगा? ठीक है, टाइम क्या है 1:20 पीएम। एक घंटे बाद क्या टाइम होगा? तो आपका हो जाएगा 2:20 PM, 2:20 PM. Six hours after 7:25 AM, ठीक है, सेवन ट्वेंटी फाइव एएम के सिक्स घंटे बाद क्या टाइमिंग होगा? सो देखिए, अगर मैं यहाँ पे सिक्स घंटे ऐड करती हूँ तो ये बन जाएगा थर्टीन, it means one. सो ये आपका जगह 125 पीएम, ठीक है, 125 पीएम। समझ में आया? यहाँ पे 13 है, लेकिन जब 12 है तो उसके बाद हमारा 1 स्टार्ट हो जाता है, तो फिर हम उसको 12 को 13 को हम क्या मानते हैं? 1, 125 PM. Three hours after 5:30 AM, after बताना है साढ़े पांच बजे के तीन घंटे बाद, तो ये हो जाएगा आपका 8:30 एएम, ठीक है, 8:30 एएम। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following year are leap year. कैसे पता लगाएंगे हम कि कोई भी पर्टिकुलर ईयर लीप ईयर है या नहीं है? लीप ईयर मीन्स कि उस ईयर में फैब में 29 डेज है। सो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम फोर से इन ईयर्स को डिवाइड कर देंगे। जो कंप्लीट डिवाइड हो गया वो होगा हमारा लीप ईयर। अब फोर से कंप्लीट डिवाइड होने पर लीप ईयर क्यों होगा? क्योंकि जो लीप ईयर होते हैं उसमें होता है 366 डेज। वन लीप ईयर में आपके होते हैं 366 डेज, क्योंकि ये एक इवन नंबर है सो ये फोर से इजिली डिवाइड हो जाएगा। सो जिस भी ईयर में, ठीक है ना, जिस भी ईयर में 29 डेज हो गए या वो लीप ईयर होगा वो फोर से कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा। तो सबसे पहले हम इसको फोर से डिवाइड करके देखते हैं। यहाँ पर मैं आपको वर्बली जो है डिवाइड कर कर दिखाऊंगी। सो जैसे फोर से करेंगे, फोर फोर जो सिक्सटीन, ट्वेंटी सेवन हमारा रह जाएगा। फिर फोर ये ट्वेंटी सेवन, फोर सिक्स जो ट्वेंटी फोर हो जाएगा, थ्री टू फोर एट जो थर्टी टू, ठीक है। तो ये आपका फोर से डिवाइड हो जाएगा, तो जो ये वाली ईयर है वो हमारे एक लीप ईयर होगा, ठीक है। उसके बाद इसको हम डिवाइड करके देखेंगे, सो क्या ये हमारा डिवाइड हो जाएगा? सो ऑफ कोर्स ये भी हमारा डिवाइड हो जाएगा। सो ये भी हमारा लीप ईयर है। क्या ये वाला डिवाइड होगा? तो ये वाला जो है डिवाइड नहीं होगा, फोर से कंप्लीट डिवाइड नहीं होगा, तो ये लीप ईयर नहीं है। नेक्स्ट में देखिए फोर फोर जो सिक्सटीन, थर्टी नाइन, फोर नाइन जो थर्टी सिक्स, ठीक है, फोर नाइन जो हमारा हो जाएगा थर्टी सिक्स तो हमारा थर्टी एट फिर से करेंगे तो रिमाइंडर बच जाएगा, इसका मतलब ये भी हमारा जो है वो लीप ईयर नहीं है या फैब में ट्वेंटी एट डेज है। अब इसका देखते हैं तो ये कंप्लीट डिवाइड हमारा हो जाएगा तो टू थाउजेंड एट भी हमारा लीप ईयर है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How many days are there in the following? One week और थ्री डेज में कितने डे होंगे? सो देखिए वन वीक में होते हैं हमारे सेवन डेज, कितने होते हैं? सेवन डेज। सो यहाँ पे सेवन, वन वीक है, so seven days plus three days, total हमारे हो गए टेन डेज। ठीक है, थ्री वीक में कितना हो जाएगा? थ्री मल्टीप्लाई सेवन डेज। ठीक है, सो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी वन डेज। नाउ इधर हम करेंगे थ्री वीक, तो अभी हमने देखा थ्री वीक में ट्वेंटी वन डेज होते हैं, तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो twenty one days plus four days, so ये आपका आ जाएगा ट्वेंटी फाइव डेज। ठीक है, इस तरीके से भी आप निकाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many weeks and days are there in the following? Eight days में कितने वीक्स होंगे? सो, हमें पता है कि एक वीक में सेवन डेज होते हैं, तो यहाँ पर हम सेवन से डिवाइड कराएंगे। जब आप इसको सेवन से डिवाइड कराएंगे तो सेवन वन जा सेवन, ठीक है, सो कंप्लीट हमारा वन आ जाएगा और वन रिमाइंडर, उसके बाद तो डिवाइड नहीं होगा। सो जो हमारा रिमाइंडर है वो तुम्हारे डे है, और जो हमारा क्वेश्चन आएगा, ठीक है, जो हमारा क्वेश्चन आएगा वो होगा हमारा वीक। तो जैसे सेवन वन जा सेवन, सो जो हमारा रिमाइंडर रह गया इधर वन, ठीक है, ये हमारा डे बन जाएगा और ये हमारा बन जाएगा week. So one week eight days में होगा one week and one day. इसी तरीके से फिफ्टीन को जब आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो सेवन टू जा fourteen, two weeks and one day, ठीक है, two weeks and one day. So thirty days में और थर्टी वन डेज में कितने होंगे ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ये आप लोगों के लिए है। सेवेंटी फाइव मिनट्स में कितने आवर्स एंड मिनट होंगे? सो देखिए सेवेंटी फाइव मिनट्स, एक मिनट में होती है साठ सेकंड, एक मिनट में कितनी होती है? साठ सेकंड्स होती है, और साठ मिनट में एक घंटा हो जाता है। साठ मिनट में कितना हो जाता है? एक घंटा। सो सेवेंटी फाइव मिनट में कितने आवर्स बनेंगे? देखिए सेवेंटी फाइव में से आप सिक्सटी घटा लीजिए, सिक्सटी मिनट, ठीक है, तो सिक्सटी मिनट में तो हो गया आपका एक घंटा, तो कितने मिनट्स यहाँ पे रह गई हमारी? फिफ्टीन मिनट्स, तो फिफ्टीन मिनट्स हम यहाँ पर लिख देंगे। चाहे तो आप इसको सिक्सटी से डिवाइड भी करा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अवर विंटर वैकेशन, ठीक है, our winter vacation were from 24 December 2013 to 10 January 2014. What was the duration of the winter vacation? Winter vacation शुरू हो गई है 24 दिसंबर 2013 से। अब आप ये ध्यान रखिएगा, start winter vacation were from मतलब 24 से शुरू हो गई, तो आप 24 को भी काउंट करेंगे और कब तक है? 10 जनवरी 2014 तक, उस दिन तक है, तो आप 10 जैन को भी काउंट करेंगे। So what was the duration of winter vacation? सबसे पहले हम 24 दिसंबर का देख लेते हैं, दिसंबर में कितने दिन हमारे बनने वाले हैं। So total days in December हम लिखेंगे total days in December, total days in December. So December में हमारे कितने हो जाएंगे, 24, 25, 26, 27, 28, 29, ठीक है, 30 एंड 31। ऑब्वियसली दिसंबर में 31 डेज होते हैं, तो हम गिनेंगे टोटल हो गए 8 दिन। टोटल कितने हो गए, 8 दिन। Now total days in January, जनवरी में हमारे पूरे 10 दिन होंगे। सो टोटल जो हमारा, अ, विंटर वेकेशन है वो 18 डेज का होगा। कितने दिन का होगा, 18 डेज का होगा। नेक्स्ट है, ये एडिशन है। अब आप देखिएगा यहाँ पे जैसे 6 और 6 मिनट, 66 मिनट है तो हम यहाँ पे 66 मिनट नहीं लिखेंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप लिखोगे 06, ठीक है, और जो एक आवर यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड हो जाएगी, क्योंकि, क्योंकि हमारे 60 मिनट में एक घंटा बन जाता है, तो जो हमारी 60 मिनट है उसकी 1 कैरी उधर फॉरवर्ड हो गई और यहाँ पे 66 में से 6 मिनट रह गई आफ्टर 60 घटाने के बाद, और यहाँ पे आप क्या आ जाएंगे 12 आवर्स। ऐसे हम निकालेंगे, ठीक है। इसी तरीके से सब्ट्रैक्शन में भी होता है, जैसे यहाँ पे आपका आ गया तो यहाँ पे आपके टोटल बनेंगे 6 और यहाँ पे आपके बनेंगे 7, तो यहाँ पे आपके 16 मिनट होंगे, ठीक है। 1 कैरी इधर फॉरवर्ड हो जाएगी और ये आपका आ जाएगा 12 आवर्स 16 मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many minutes are there in the following. 7 hours में कितने मिनट होंगी। अब 1 आवर में होती है 60 मिनट, तो 7 आवर्स में कितनी हो जाएगी, 7 इंटू सिक्सटी मिनट, और ये आपका आ जाएगा seven six forty two, four hundred twenty minutes, ठीक है। 1 बाई हाफ, अ, आवर्स में कितने मिनट होगी, 30 मिनट्स। कितनी होगी आपकी, 30 मिनट्स। 3 बाई फोर आवर में कितनी होगी, तो अगर आप ऐसे नहीं निकाल सकते तो आप इजिली इसको 60 से मल्टीप्लाई करके यहाँ पे सोल्व कर लीजिए। 4 वन जा फोर और यहाँ पे आपका 15 आ जाएगा एंड 15 थ्री जा 45 मिनट्स, ठीक है। ऐसे 2 our and 35 minutes में तो 2 घंटे में 2 into sixty minutes 120 minutes plus आप 35 और ऐड कर दीजिए, सो 155 मिनट्स आ जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many hours are there in the following. इनमें कितने आवर्स बनेंगे, तो आवर्स पता करने के लिए भी हम क्या करेंगे, 60 से डिवाइड करेंगे, ठीक है। कितने, किससे करेंगे डिवाइड, वहां पे मल्टीप्लाई कर रहे थे, ठीक है, क्या कर रहे थे, मल्टीप्लाई कर रहे थे। जब हम आवर से मिनट कन्वर्ट करें तो मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन मिनट से जब हम घंटे बना रहे हैं तो हम डिवाइड करेंगे, ठीक है। ध्यान रखिएगा क्या बोला मैंने अभी, जब मिनट गिवन है और हम घंटे बना रहे हैं तो हम डिवाइड करेंगे। सो 61 जा, अ, यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, 62 जा, 63 जा, 64 जा तो नहीं जाएगा, तो 63 जा 185, 2, तो आपका जो 25 रिमाइंडर है वो तो आपका मिनट रहेगा और ये आपका बन गया आर, तो 3 आवर 25 मिनट, ठीक है। इसी तरीके से आप 150 को भी 60 से डिवाइड करेंगे, सो ये आपका आ जाएगा अगेन, अ, 220, अ, हो जाएगा, यस 2 पे जाएगा तो आपका 2 आवर्स और 30 मिनट्स आपका बन जाएगा यहाँ पर। बाकी के जो दो क्वेश्चन है वो आप लोगों के लिए है। कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा कि इन दोनों का आंसर क्या आया। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.